नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रुचि, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel Taste Ka Pitara में। आज हम लोग बनाएंगे YouTube Instagram पर viral हो रही रेसिपी दही वाले ब्रेड। ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और आजकल ये बहुत ज़्यादा चल रहे हैं यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर। आज तक मैंने कभी भी viral recipe ट्राई नहीं की है, तो मैंने सोचा इसे ट्राई करती हूँ और इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए एक बड़े बोल में एक कटोरी दही ले लें, थोड़ी सी काली मिर्च, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक डालकर इन सब चीज़ों को मिक्स करना है। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं, हल्के से मसाले जाते हैं, वो भी बेसिक, ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। इस रेसिपी को ट्राई करने की सबसे बड़ी वजह ये भी थी कि बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में और बहुत आसानी से बनती हुई दिख रही थी, इसलिए मैंने इसको ट्राई करने का सोचा। उसके बाद हम इस वाले बैटर में थोड़े से बेसन मिला देंगे, करीब दो चम्मच, और उसको अच्छे से विस्क कर देंगे दही के साथ, जिससे कि बेसन का लम्स सारा निकल जाए। इसके बाद मैंने एक फ्राई पैन को गरम कर दिया है, बटर डालकर गैस पे चढ़ाया और एक ब्रेड ले लेंगे। ब्रेड को बैटर में कोट करेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे डिप करके कोट कर लें या फिर आप चम्मच की मदद से भी लगा सकते हैं, क्योंकि बैटर हमारा थोड़ा थिक होता है और अगर बहुत ज़्यादा थिक है, ब्रेड में नहीं लग रहा है, तो उसमें थोड़ा सा पानी डालकर आप उसे पतला कर लें। बहुत ज़्यादा पतला ना करें, नहीं तो जब आप ब्रेड डालेंगे और उसे निकालेंगे तो वो टूट जाएगा। ब्रेड को बहुत ज़्यादा देर तक बैटर में डिप करके नहीं रखें, नहीं तो ब्रेड टूट जाएगा, आप उठा नहीं पाएंगे। और जब भी इसको आप तवे पे डाल रहे हों या फिर बैटर में डिप कर रहे हैं, बहुत ही केयरफुली करें, नहीं तो ब्रेड टूट जाएगा। मैं आपको प्रिकॉशंस बता रही हूँ, नहीं तो बाद में आपकी जो रेसिपी है वो ख़राब हो जाएगी। बस इसमें यही ध्यान रखना है कि ब्रेड को केयरफुली हैंडल करना है। ब्रेड को एक तरफ से पकाने के बाद इसे पलट देंगे। पलटते वक्त भी आपको फर्स्ट टाइम जब आप पलट रहे हैं तो उसमें थोड़ा ध्यान रखें। जब ब्रेड दोनों तरफ से हल्का हल्का पक जाता है तो आप इसे ईज़िली पलट सकते हैं। इसे अच्छा कलर आने तक दोनों तरफ से हमें पका लेना है। आप देख सकते हैं एक साइड अच्छा कलर आ चुका है, अब मैं दूसरी तरफ भी पका रही हूँ। जितने ब्रेड आपको चाहिए उतने ब्रेड आप इसी तरह से सेक लीजिए, उसी हिसाब में आप बैटर भी बनाइएगा। उसके बाद हम एक तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए फिर से मैंने वही पैन चढ़ा दिया है, उसमें दो चम्मच घी डाल देंगे। घी डालने के बाद जब घी मेल्ट हो जाएगा तब हम उसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच राई। राई जब कड़कने लगेगी तो उसमें डालेंगे दो तीन हरी मिर्च और थोड़े से करी पत्ता लीव्स, और उसके बाद इसे हम थोड़ा पका लेंगे। जब इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तो इसे हम अपने ब्रेड पर डाल देंगे। हमारे दही वाले ब्रेड बनकर तैयार हो चुके हैं। आप इसे हरी मिर्च और थोड़े से कटे हुए प्याज के साथ सर्व करें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे, मैं बता रही हूँ आपको। मैंने पहली बार viral recipe कोई ट्राई की है जो कि इतनी अच्छी बनी है। इसे बनाने में भी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस आपको ब्रेड थोड़े केयरफुली हैंडल करने हैं, नहीं तो वो टूट जाएंगे। बाकी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे, ऊपर से थोड़े से क्रंची से लग रहे थे और अंदर मॉइस्ट मॉइस्ट ब्रेड थी, बहुत ही टेस्टी था। I hope ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी।